हाय फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल मित्र एजुकेशन हब में। फ्रेंड्स, आज हम लेके आए हैं आपके लिए Rajasthan GK के प्रैक्टिस सेकंड थर्ड है, जिसके अंदर आज हम डिस्कस करेंगे कि प्रीवियस पेपर में पूछे गए क्वेश्चंस तो के बारे में हम डिस्कस करेंगे। फ्रेंड्स, आज हमको बता दें, आज Rajasthan GK का जो टॉपिक है वो है राजस्थान के महत्वपूर्ण किले, स्मारक एवं संरचनाएं। इनसे कौन-कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं, आज हम उनको डिस्कस करेंगे। बने रहिए हमारी क्लास को एंड तक देखिए, आपके लिए क्वेश्चंस बहुत इंपॉर्टेंट साबित हो सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर आप किसी भी गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे हैं, जैसे राजस्थान के police, patwari, lab assistant, high court, BSTC, सभी एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण क्वेश्चंस हैं। फ्रेंड्स, अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें ताकि प्रत्येक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको यहाँ पे मिल सके। हमारे यहाँ पे इस यूट्यूब चैनल पर प्रीवियस पेपर कराए जाते हैं, आप हमारी प्लेलिस्ट में जाकर ही वहाँ से किसी भी सब्जेक्ट का प्रीवियस पेपर देख सकते हैं। चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं आज की क्लास का पहला क्वेश्चन ये रहा आपके सामने। आपको यहाँ पे टॉपिक वाइज सीरीज मिलती है। पहला क्वेश्चन ये रहा आपके सामने। जी हाँ, राज्य के किस किले को सुवर्णगिरी कहा जाता है? ये Rajasthan PATWARI के 2012 में पूछा गया क्वेश्चन है। जैसलमेर को, जालोर को, सिवाना किले को या सिरोही को? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, जालोर को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ये रहा आपके सामने कि अबुल फजल ने किस दुर्ग के विषय में लिखा है कि ये दुर्ग इतना ऊंचा है कि नीचे से देख ऊपर देखने में सिर की जो पगड़ी है वो गिर जाती है। वो दुर्ग कुंभलगढ़ का दुर्ग या फिर चित्तौड़गढ़ का दुर्ग, तारागढ़ का दुर्ग या सोनारगढ़ का दुर्ग। फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, कुंभलगढ़ का दुर्ग, जिसे राणा कुंभा ने बनवाया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ये रहा आपके सामने कि हवा महल का निर्माण करवाया था सवाई माधो सिंह ने, ईश्वर ईश्वरी सिंह ने, सवाई प्रताप सिंह ने या सवाई जय सिंह ने। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C, Sawai Pratap Singh ने हवा महल का निर्माण करवाया। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस दुर्ग को राजस्थान का वेल्लोर कहा जाता है? उस दुर्ग का नाम है गोपालगढ़ दुर्ग, भैंसरोडगढ़ दुर्ग, तिमनागढ़ दुर्ग।
फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन हम आपको रिपीट करते हैं कि राजस्थान का जो वेल्लोर है, जी हाँ, राजस्थान का वेल्लोर के नाम से किसे को कहा जाता है? गोपालगढ़ को, भैंसरोडगढ़ दुर्ग को, तिमनागढ़ दुर्ग को या फिर गोवर्धन दुर्ग को? फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, जो भैंसरोडगढ़ दुर्ग है आपको बता दें फ्रेंड्स ये चित्तौड़गढ़ के अंदर है, चित्तौड़गढ़ के अंदर स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ये रहा आपके सामने। मेहरानगढ़ दुर्ग का निर्माण किसने करवाया था? राव जोधा ने, नागभट प्रथम ने, राव मालदेव ने या राव चंद्रसेन ने? इसका राइट आंसर होगा option number A, Rao Jodha ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान में अकबर की मस्जिद स्थित है? अजमेर, आमेर, किशनगढ़ या आगरा? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, आमेर के किले में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देवकुंड की छतरियां किनकी याद में निर्मित की गई हैं? जैसलमेर के राजाओं की याद में, जोधपुर के राजाओं के याद में, बीकानेर के राजाओं के याद में या फिर कोटा के राजाओं की याद में? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, बीकानेर के राजाओं की याद में देवकुंड की छतरियां बनाई गई हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जैसलमेर की जो पटवा हवेलियां क्यों प्रसिद्ध हैं? ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है, क्योंकि ये पत्थर की जालियों की की गई कटाई के कारण, अपने भव्यता या सुंदरता के कारण। इसका राइट आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर ए, पत्थर की जो जालियों की की गई जो कटाई है उसके कारण ये प्रसिद्ध है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर थॉमस रो ने अपने परिचय मुगल सम्राट जहांगीर को किस स्थान पर दिया? आमेर जयपुर, मैगजीन दुर्ग अजमेर, जूनागढ़ बीकानेर या नागौर?
इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी मैगजीन दुर्ग अजमेर के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राजस्थान में टैगोर की छतरियां किस वंश के राज परिवार से संबंधित हैं? चौहान या सिसोदिया या राठौड़ या फिर पछवा, सॉरी कछवाहों से। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी कछवाहों से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जैसलमेर के, जी हाँ, जैसलमेर के किले को कहा जाता है स्वर्णगिरी का किला, सोनगढ़ का किला, सोनार का किला या गठ बिठली का किला। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी सोनार का किला के नाम से जाना जाता है जैसलमेर किले को। सोनारगढ़ किस श्रेणी का दुर्ग है? आपको बता दें फ्रेंड्स कि जो जैसलमेर है वो रेगिस्तान के अंदर है और जो रेगिस्तान से जो घिरा हुआ जो किले होते हैं वो धानव दुर्ग कहलाते हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी धानव दुर्ग। आपको और कुछ बताते हैं दोस्त, अगर कोई <clears throat> भी दुर्ग अगर पहाड़ों से घिरा हुआ है वो गिरी दुर्ग के अंदर आता है। अगर कोई भी ऐसा दुर्ग जो चारों तरफ से खाई से घिरा हुआ है वो पारिक दुर्ग के अंदर आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ये रहा आपके सामने। राजस्थान का जल दुर्ग है गागरोन का दुर्ग, भैंसरोडगढ़ का दुर्ग, शेरगढ़ का दुर्ग या उपयुक्त सभी। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए गागरोन के दुर्ग को जल दुर्ग की संज्ञा दी गई क्योंकि चारों ओर से जल से घिरा हुआ है, इसलिए जल, जल दुर्ग कहा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लोहागढ़ दुर्ग का उदाहरण है। जो लोहागढ़ दुर्ग है उसका उदाहरण है वो एक पारिक दुर्ग है या फिर गिरी दुर्ग है या फिर धाना दुर्ग है या स्थल दुर्ग है। आप बता देते हैं इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए पारिक दुर्ग है। लोहागढ़ जो दुर्ग है वो एक राजस्थान का अजय दुर्ग के रूप में भी जाना जाता है, जो कि भरतपुर के अंदर पड़ता है, जिसको राजा सूरजमल ने बनवाया गया था और ये चारों ओर से खाई से घिरा हुआ है, इसलिए पारिक दुर्ग की संज्ञा दी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ये रहा आपके सामने कि राजस्थान का गौरव कहलाने वाला किला है कुंभलगढ़ का किला दुर्ग, मेहरानगढ़ दुर्ग, चित्तौड़गढ़ दुर्ग या रणथंभौर दुर्ग।
इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी चित्तौड़गढ़ का जो दुर्ग है उसे राजस्थान का गौरव कहला कहलाने वाला किला कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कुमारपाल प्रबंध के अनुसार चित्तौड़गढ़ किले का निर्माण करवाया था। चित्रांगद मौर्य ने, महाराणा कुंभा ने, या चित्रांगद मौर्य ने, या मौर्य मान मौर्य ने? इसका राइट आंसर जाएगा option number C, Chitrangad Maurya ने करवाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जो गढ़ गणेश त्रिनेत्र धाम एक स्थान है वो किस दुर्ग में स्थित है? वो रणथंभौर दुर्ग में स्थित है, या स्वर्णगिरी दुर्ग में स्थित है, या बाला दुर्ग में स्थित है, या तारागढ़ में स्थित है? इसका राइट आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर ए, रणथंभौर दुर्ग में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, यह रहा आपके सामने कि कुंभलगढ़ जो दुर्ग है, दुर्ग में स्थित वे दुर्ग जिसकी मेवाड़ की आंख कहा जाता है, क्या कहा जाता है? जिसे मेवाड़ की आंख कहा जाता है वह है तिमनगढ़ दुर्ग, मैगजीन दुर्ग, या फिर कटारगढ़ दुर्ग, या चौमुहागढ़ दुर्ग। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, कटारगढ़ दुर्ग को ही मेवाड़ की आंख कहा जाता है, जो कि कुंभलगढ़ का जो राणा कुंभा के द्वारा बनवाया गया था उसके अंदर ही एक दुर्ग है जिसका नाम है कटारगढ़ दुर्ग, उसको मेवाड़ की आंख की संज्ञा दी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जयमल और पत्ता की गजारूढ़ मूर्तियां किस किले के दरवाजे पर स्थित हैं? चित्तौड़गढ़ का किला, कुंभलगढ़ का किला, जूनागढ़ का किला या फिर गागरोन का किला? इसका right answer option number C, Junagadh का किला, जो कि कहाँ स्थित है? बीकानेर के अंदर स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जो बीकानेर है कि जूनागढ़ दुर्ग का जो निर्माण है वो किसने करवाया था? राव बीका ने, राय सिंह ने, राव कल्याणमल ने या फिर लूणकरण ने? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, राय सिंह ने बीकानेर के जो किला है जूनागढ़ का उसको बनवाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कुंभलगढ़ जो दुर्ग है वो कितनी लंबी दीवार से घिरा हुआ है? ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है फ्रेंड। छः किलोमीटर से, इक्कीस किलोमीटर, अट्ठाईस किलोमीटर या छत्तीस किलोमीटर।
इसका right answer option number D 36 kilometre. Next question friend, अन्य सब दुर्ग नंगे हैं, अन्य सब दुर्ग नंगे हैं जबकि ये दुर्ग बख्तर बंद है। अबुल फजल ने ये वाक्य किस दुर्ग के लिए कहे? कुंभलगढ़ का दुर्ग के लिए या रणथंभौर का दुर्ग, चित्तौड़गढ़ का दुर्ग या लोहागढ़ का दुर्ग? इसका राइट आंसर है रणथंभौर का दुर्ग। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ये रहा आपके सामने। राजस्थान का अजय दुर्ग, इसके बारे में आपको मालूम पहले बता चुके हैं कि राजस्थान का जो अजय दुर्ग है कहलाता है चित्तौड़गढ़ का दुर्ग, लोहागढ़ का दुर्ग, मेहरानगढ़ का दुर्ग या नाहरगढ़ का दुर्ग। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी लोहागढ़ का दुर्ग, जो कि भरतपुर जिले के अंदर है, जिसको राजा सूरजमल ने इसे बनवाया है। ये एक एकमात्र ऐसा किला है जो कि मिट्टी से बना हुआ है और नाम इनका क्या है? लोहागढ़ दुर्ग। और अजय दुर्ग इसका नाम क्यों पड़ा था? क्योंकि इसके ऊपर अंग्रेजों ने कई बार आक्रमण किए थे, लेकिन एकमात्र एक ऐसा दुर्ग है जिसको कभी कोई जीत नहीं पाया, इसलिए इसका नाम अजय दुर्ग रखा गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लोहागढ़ जो दुर्ग है वो बनवाया है बदन सिंह ने, चूड़ामन ने, जवाहर सिंह ने या सूरजमल ने। जो लोहागढ़ दुर्ग है वो बनवाया है, जस्ट अभी आपको बताया कि जो लोहागढ़ दुर्ग का निर्माण किसने करवाया था? सूरजमल ने करवाया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सवाई माधो सिंह द्वितीय ने किस दुर्ग में अपनी नौ पासवानों के लिए एक जैसे नौ महल बनवाए? किस दुर्ग के अंदर? नाहरगढ़ दुर्ग में, जयगढ़ दुर्ग में या फिर आमेर दुर्ग में या फिर बाला किला में? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए नाहरगढ़ दुर्ग में। फिर आपको बता दें नाहरगढ़ दुर्ग जयपुर में स्थित है, जयगढ़ भी जयपुर में है, आमेर भी, लेकिन इसका जो राइट आंसर है ये नाहरगढ़ दुर्ग है, जिसके अंदर उन्होंने अपनी नौ पासवानों के लिए एक जैसे नौ महल बनवाए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भूपत भाटी द्वारा निर्मित एक भटनेर दुर्ग, जो भटनेर दुर्ग है वो स्थित है जैसलमेर में, बीकानेर में, हनुमानगढ़ में या चूरू में? जिसका राइट आंसर है option number C Hanumangarh. Next question है, कि जो नाहरगढ़ दुर्ग है वो बनवाया है सवाई जयसिंह ने, सवाई माधो सिंह ने, मिर्जा राजा जयसिंह ने या फिर सवाई प्रताप सिंह ने। इसका राइट आंसर है option number A, Sawai Jai Singh ने। आपको बता दें जो सवाई प्रताप सिंह ने हवा महल के निर्माण करवाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, फिर से क्वेश्चन रिपीट हो गया है। इसमें नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गागरोन का जो दुर्ग है वो स्थित है भीलवाड़ा में, चित्तौड़गढ़ में, झालावाड़ में या बारां में। इसका राइट आंसर है झालावाड़ में गागरोन का दुर्ग, जिसको जल दुर्ग की संज्ञा की संज्ञा दी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गठ बीठली और राजस्थान का जिब्राल्टर कहा जाता है तारागढ़ अजमेर को, जयगढ़ जयपुर को, शेरगढ़ बारां को या फिर स्वर्णगिरी जालोर को। इसका right answer option number A. इससे पहले भी हमने आपको बता चुके हैं कि जो तारागढ़ है उसको वो अजमेर के अंदर स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि तारागढ़ किला स्थित है। अब यहाँ पे क्वेश्चन कंफ्यूज करने वाला है कि जो तारागढ़ जो दुर्ग वो स्थान है वो अजमेर के अंदर स्थित है, लेकिन तारागढ़ जो किला है वो कहाँ स्थित है? बूंदी में, जयपुर में, बारां या ब्यावर में। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, बूंदी जिले में। नेक्स्ट क्वेश्चन है मीरान साहब की दरगाह स्थित है तारागढ़ बूंदी, शेरगढ़ बारां, तारागढ़ अजमेर या शेरगढ़ धौलपुर। इसका राइट आंसर है option number C, Taragarh Ajmer के अंदर मीरान साहब की दरगाह स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है मीठे शाह की दरगाह स्थित है नाहरगढ़ दुर्ग, मेहरानगढ़ दुर्ग या फिर गागरोन के दुर्ग या भैंसरोडगढ़ का दुर्ग में। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, गागरोन का दुर्ग, जिसको जल दुर्ग की संज्ञा संज्ञा दी गई है, उसे ही मीठा शाह की दरगाह के रूप में जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है मयूर ध्वजगढ़, जी हाँ मयूर ध्वजगढ़ और गढ़ चिंतामणि कहा जाता है अचलगढ़ दुर्ग को, मेहरानगढ़ दुर्ग को, सोनारगढ़ दुर्ग को या नाहरगढ़ दुर्ग को। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, मेहरानगढ़ दुर्ग को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
अचलगढ़ दुर्ग जो का पुनर्निर्माण करवाया था राणा सांगा ने, राणा कुंभा ने, जैत्र सिंह ने या फिर उदय सिंह ने। इसका राइट आंसर है option number B Rana Kumbha के द्वारा इसका निर्माण पुनर्निर्माण कराया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जो मैगजीन दुर्ग है जो अजमेर का निर्माण करवाया था पृथ्वीराज चौहान ने, अजय राज ने या इल्तुतमिश ने या अकबर ने। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी अकबर के द्वारा ये निर्माण करवाया गया था मैगजीन दुर्ग जो कि अजमेर के अंदर स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ढाई साके के लिए प्रसिद्ध दुर्ग है सोनारगढ़ दुर्ग, चित्तौड़गढ़ का दुर्ग, सुवर्णगिरी दुर्ग या मेहरानगढ़ का दुर्ग। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए सोनारगढ़ के दुर्ग को ढाई साके के लिए प्रसिद्ध दुर्ग माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राजस्थान का जो वेल्लोर है कहलाता है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि राजस्थान का वेल्लोर कहलाता है मेहरानगढ़ का दुर्ग या भैंस रोडगढ़ का दुर्ग या जयगढ़ या चौमुहागढ़। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी भैंसरोडगढ़ का दुर्ग जो कि चित्तौड़गढ़ के अंदर स्थित है। कहाँ स्थित है ये? चित्तौड़गढ़ के अंदर स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान का वेलोर फ्रेंड्स ये रिपीट हो गया है जिसका आंसर भैंसरोडगढ़ दुर्ग है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इंदिरा गांधी ने आपातकाल के दौरान खजाना ढूंढने के लिए जिस दुर्ग की खुदाई करवाई थी वो है जयगढ़, नाहरगढ़, मेहरानगढ़ या फिर मैगजीन का दुर्ग। जिसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए जयगढ़ जो कि जयपुर के अंदर स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि चौरासी खंभों की छतरी स्थित है अलवर में, बूंदी में, आहाड़ या फिर टोंक में। इसका right answer option number B Bundi में। तो आज की क्लास का लास्ट क्वेश्चन है कि जो पटवाओं की हवेली और सलीम सिंह की जो हवेली है वो स्थित है बीकानेर में, जयपुर में, शेखावाटी में या जैसलमेर में। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी जैसलमेर में।
फ्रेंड्स, ये थे आज की क्लास के हमारे टॉप 40 ऐसे प्रश्न जो कि हमारे दो राजस्थान के दुर्गों से संबंधित थे, उनकी कलाओं से संबंधित थे। आपको क्वेश्चन क्वेश्चन कैसे लगे, आप ज़रूर प्रैक्टिस करें और अपनी एग्जाम की तैयारी बेहतर करें। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास के अंदर, जब तक के लिए थैंक यू सो मच.